Khesari Lal Yadav Bhojpuri industry का वो नाम है जो पैदा तो गरीब हुआ, लेकिन हिम्मत कभी नहीं हारी। उनकी मेहनत और जज्बे को सलाम। कभी गांव और शहर में ठेला पर लिट्टी बेचा करते थे खेसारी लाल यादव, तो कभी लोगों के कपड़े और बर्तन तक धोने पड़ते थे खेसारी लाल यादव को। सुनिए।
मैंने लोगों का कपड़ा भी धोया है, झाड़ू पोछा भी लगाया है, बर्तन भी धोई है। तो हमें हमारे चाचा नहीं पाला और उस समय से मैं दूध बेचता था। हमारे पास बीस बीस भैंसें रहती थी, गाय रहती थी, तो मैं दूध बेचने का भी काम करता था और लिट्टी चोखा बेचकर ही मैं उसी के पैसे से अपने जीवन को चलाया था। और लोगों को लगता है कि खेसारी झूठ बोलता होगा, ये गरीबी क्यों बताता है, इसके पास पास बहुत सारी चीज़ें हैं। मैं लोगों को, आप सबको इसलिए बताता हूँ कि एक दूध बेचने वाला आदमी यहाँ तक पहुँच सकता है अपने मेहनत के बदौलत और आपके प्यार के बदौलत, तो आप भी पहुँच सकते हैं। आप कोशिश करिए, दुनिया में कोई काम मुश्किल नहीं है।
खेसारी लाल यादव को गाना गाने के लिए स्टूडियो में नौकर का काम करना पड़ा था। आज भोजपुरी इंडस्ट्री में सबसे बड़े सुपरस्टार में से एक हैं खेसारी लाल यादव। संघर्ष की कहानी सुनकर आपके आंख से आंसू निकल जाएंगे। सुनिए उनकी जुबानी।
मैं सोचा कि कंपनी प्रोजेक्ट में इसमें अगर झाड़ू पोछा लगाऊंगा तो ये लोग लालच में कर देंगे। एक गुड्डू रंगीला सिंगर हैं, उनके यहाँ मैं तीन महीना नौकर रहा हूँ। कई सारे स्टूडियो में मैं नौकर भी रहा हूँ। जो अमीरी में तो हर आदमी किसी को साथ देता है, बट गरीबी में जो साथ आपके थे, आज भी अगर वो आपके साथ हैं तो मुझे लगता है वो आपकी बहुत बड़ी उपलब्धि है। तो मैं
खेसारी लाल यादव के पिता रात में गार्ड की नौकरी करते थे, दिन में घूम घूम कर चना बेचा करते थे। खेसारी लाल यादव गाय और भैंस का दूध बेचते थे। बड़े सिंगरों के घर में नौकर बनने पर मजबूर थे खेसारी लाल यादव। आज इंटरव्यू देखकर बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। सुनिए खेसारी लाल यादव की जुबानी, उनकी कहानी, और हम आपको बताएंगे उनकी संघर्ष की कहानी। तो सुनिए।
छः साल का था तो मेरी माँ चली गई दिल्ली, क्योंकि पापा जो मेरे थे वो रात में गार्ड की नौकरी करते थे और मम्मी उनको खाना के लिए बड़ा दिक्कत होता था और दिन में वो चना बेचते थे। और हम सात भाई हैं, हमारे चाचा के चार लड़के हैं और हम तीन भाई।
खेसारी लाल यादव आज किसी पहचान के मोहताज नहीं है। उनके गाने देश और विदेश तक के लोग सुनते हैं, उन्हें लोग देखते हैं, उन्हें लोग जानते हैं। एक वक्त ऐसा था जब खेसारी लाल यादव अपने गांव धंडी रसूलपुर चट्टी यानी छपरा में दूध बेचने का काम करते थे। जब छह साल के थे तब मां दिल्ली चली गई। खेसारी के पिता रात में दिल्ली में गार्ड की नौकरी करते थे, जी हां गार्ड की, और दिन में चना घूम घूम कर बेचा करते थे। खेसारी लाल यादव के तीन भाई हैं। वो दिन थे, वो दिन भी ऐसे थे जब खेसारी के परिवार को खाना खाने और शौक पूरा करने के लिए जमीन आसमान एक करना पड़ा था। बहुत अधिक परिश्रम करते करते थक जाते थे। खेसारी के परिवार ने कभी हिम्मत नहीं हारी। बेटा खेसारी को एक दिन स्टार की तरह जो देखना था चाहते थे। जी हाँ, खेसारी बचपन में चाचा के पास रहे और वहीं पे पले बढ़े। गाय भैंस का दूध बेचा करते थे, साथ में थोड़ा पढ़ भी लिया करते थे।
गांव में नाटक में थोड़ा गाना भी जाकर गा लिया करते थे खेसारी लाल यादव। और भैंस का चारा, दूध बेचना, संगीत सीखना, तीनों चीज को मैनेज करना काफी कठिन हो गया था खेसारी लाल यादव को। फिर भी खेसारी ने कभी हिम्मत नहीं हारी। दिल्ली में कई स्टूडियो में नौकरी के लिए गए और नौकर का काम भी किया। गाना गाने के लिए पापा के साथ लिट्टी और चोखा बेचा करते थे। दिल्ली में खेसारी लाल यादव कपड़ा धोते थे, झाड़ू और पोछा तक करना पड़ा था उन्हें। जी हाँ, झाड़ू और पोछा तक करते थे सिर्फ और सिर्फ गाना गाने के लिए। अंदर में जो आग था वो कभी नहीं गया खेसारी लाल यादव के अंदर से। जी हाँ, गाना गाने के लिए जो आग थी वो कभी नहीं गई खेसारी के अंदर से। धीरे धीरे भोजपुरी एल्बम माल भेटाई मेला में खेसारी को पहली सफलता दिलाई। 2012 में बात करें तो साजन चले ससुराल ने फिल्म साजन चले ससुराल फिल्म ने सफलता के झंडे गाड़ दिए और आज खेसारी लाल यादव भोजपुरी सिनेमा में, जी हां, भोजपुरी सिनेमा के पर्दे पर चमकते सितारों में खेसारी का नाम ट्रेंडिंग स्टार में आता है। अपने गायकी और एक्टिंग से लाखों लोगों को लाखों लोगों को दीवाना बनाने वाले खेसारी लाल यादव को, उनके जज्बे को, उनके मेहनत को सलाम करता है Maha Khabar 24, क्योंकि यहाँ खबरों का सिलसिला कभी नहीं थमता। कभी गांव में ठेला पर लिट्टी चोखा बेचा करते थे और गार्ड की नौकरी तक उनको पापा को करना पड़ा था, चना बेचना पड़ा था उनके परिवार को, उनके पापा को। लेकिन आपको बताते चले कि संघर्ष की कहानी और उनकी जुबानी आपने सुना कि कभी उन्होंने हिम्मत नहीं हारी, परिश्रम करना नहीं छोड़ा। लेकिन आप भी अगर सच्ची मन से, सच्ची श्रद्धा से अगर आप म्यूजिक सीखते हैं, अगर कुछ भी काम करते हैं, तो कुछ भी संभव है इस दुनिया में। बिल्कुल मेहनत करिए, परिश्रम कीजिए और देखते रहिए Maha Khabar 24, क्योंकि खबरों का सिलसिला यहाँ कभी नहीं रुकता। आपने देखा कि हमने किस तरह से बताया कि खेसारी लाल यादव आज किसी के पहचान के मोहताज नहीं है और उनके गाने देश और विदेश तक लोग सुनते हैं। और आज खेसारी लाल यादव कोई भी गाना गाते हैं तो सीधे म्यूजिक वर्ल्ड की बात करें तो ट्रेंडिंग में चला जाता है, चाहे वो सावन गीत की बात करें या फिर चाहे वो भक्ति गीत की बात करें या फिर नॉर्मल कोई भी गीत की बात करें, तो आज खेसारी लाल यादव के एक्टिंग के भी लाखों लोग दीवाने हैं। तो भोजपुरी इंडस्ट्री में आज खेसारी लाल यादव किसी पहचान के मोहताज नहीं है। देश और विदेश तक लोग उन्हें जानते हैं, उन्हें देखते हैं, उन्हें सुनना पसंद करते हैं। तो उनके मेहनत और जज्बे को सलाम करता है Maha Khabar 24। देखते रहिए अनीस राज के साथ, क्योंकि खबरों का सिलसिला यहाँ कभी नहीं रुकता, खबरों का सिलसिला यहाँ कभी नहीं थमता। देखते रहिए Maha Khabar 24 बैक टू बैक, और आपको दिखाते रहेंगे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और हाँ, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और आप क्या सोचते हैं अपने परिश्रम के बारे में? क्या आप भी खेसारी लाल यादव की तरह चमकना चाहते हैं? तो कमेंट में जरूर लिखकर जवाब दें कि आप अपने संघर्ष के बारे में क्या कुछ कहना चाहते हैं, ताकि हम आपके संघर्ष की कहानी हम अपने अपने चैनल्स पर दिखाएंगे और दुनिया को बताएंगे कि आपकी संघर्ष की कहानी आखिर क्या है। तो देखते रहिए Maha Khabar 24 back to back Anish Raj के साथ। देखते हैं, लौटते हैं छोटा सा ब्रेक लेके फौरन लौटते हैं। देखते रहिए Maha Khabar 24। धन्यवाद।